नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं आपका दोस्त दिनेश निम्बावत। मनोविज्ञान के अगले एक टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं और बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है टोलमैन का उद्देश्यवाद, या फिर इसे कहें संकेत गेस्टाल्ट या फिर संकेत संकेतक अधिगम का सिद्धांत। इसे देखते हैं ये सिद्धांत है क्या, इसके संदर्भ में बात करते हैं। एडवर्ड टोलमैन के सिद्धांत के अनुसार अधिगम की क्रिया में प्राणी का व्यवहार जो है उद्देश्यपूर्ण होता है। यानी टोलमैन का उद्देश्यवाद सिद्धांत का मतलब ये है कि प्राणी जो है कोई भी क्रिया जब करता है अधिगम के लिए, अधिगम की क्रिया में जो है प्राणी का व्यवहार उद्देश्यपूर्ण होता है, यानी कि बिना उद्देश्य के कुछ भी नहीं करता। डिसाइड रहता है कि पहले उद्देश्य निर्धारण होता है कि उस उद्देश्य की प्राप्ति हमें करनी है, उसके अनुरूप जो है हमें क्रिया करनी है। तो ये है कि प्राणी के व्यवहार में क्या रहेगा, उद्देश्य रहेगा। ये सिद्धांत सीखने के प्रतीकों के ज्ञान पर बल देता है। सीखने के जो प्रतीक हैं उन पर कितना ज्ञान है, इस पर ये बल देता है। सीखने के लिए केवल बौद्धिक व्यवहार ही उत्तरदायी होता है। सीखने के लिए केवल बौद्धिक व्यवहार ही उत्तरदायी होता है, ये सिद्धांत कहता है टोलमैन का। अतः बालक को शिक्षा देते समय उसकी आयु एवं अनुभव का ध्यान रखना चाहिए। शिक्षक को इनाम एवं दंड का प्रयोग उद्देश्य की प्राप्ति हेतु करना चाहिए। शिक्षक को जो है उसे इनाम देना है बच्चे को या फिर उसे दंड देना है। अब उद्देश्य की प्राप्ति, शिक्षक कौन से उद्देश्य की प्राप्ति करना चाहता है, क्या चाहता है, वो इस दिशा में उस बच्चे को आगे बढ़ाना चाहता है या जो जैसे कोई पाठ तैयार किया वो पाठ तैयार हुआ नहीं है या करवाना चाहता है, तो उसी को बेस बनाकर जो है अपना उद्देश्य निर्धारित करें और उसी के अनुरूप जो है बच्चे को क्या दंड देना है या इनाम देना वो डिसाइड करें। तो ये था टोलमैन का उद्देश्यवाद। कैसा लगा बताइएगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में, और वीडियो को आगे बढ़ाएं, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें।